Hey what's up guys, welcome to the complete web development course, जहां पर हम HTML, CSS और Javascript कंसेप्ट को बिगिनर से लेकर एडवांस लेवल तक पढ़ रहे हैं। आज हम बात करने वाले हैं Box Model के बारे में। हम बात करेंगे padding की, margin की, कंटेंट की, box-sizing एक बहुत अच्छी प्रॉपर्टी होती है, उसको समझ रहे होंगे किस तरीके से काम करती है। इसके अलावा डिव टैग को समझ रहे होंगे। ये हमारी Playlist है जिसको जाके आपको Bookmark कर लेना सो that आप कोई भी वीडियो मिस ना कर दो। और आज हम बात करने वाले हैं CSS के अंदर Box Model के बारे में। Box Model आपने काफ़ी बार सुना होगा, अगर नहीं सुना तो आज आप पहली बार सुन लीजिए कि HTML के अंदर सारे के सारे एलिमेंट आपके बॉक्स ही होते हैं। बॉक्स के अंदर एक कंटेंट वाला पार्ट होता है, कंटेंट के अराउंड एक padding होती है, padding के अराउंड एक बॉर्डर होता है, एंड then border के बाहर margin होता है। तो ये सारी की सारी चीज़ें आज हम समझने वाले हैं अच्छे से कि ये कैसे काम करती हैं। सबसे पहले हम स्टार्ट करेंगे कंटेंट के साथ, लेकिन इसके अंदर मूव करने से पहले मैं आपको एक दूसरा HTML टैग बताना चाहता हूँ, विच इज़ डिव टैग. तो डिव टैग के बारे में जानना जरूरी होता है। डिव टैग आप काफ़ी बार देख रहे होगे यूज़ होते हुए, और ये कुछ स्पेशल टैग नहीं है, मतलब ये टैग ऐसा है जो कि यूज़ बहुत ज़्यादा होता है, लेकिन it's just a pure container. यहाँ लिखा हुआ है as a pure container the div element does not inherently represent anything, instead it is used to group content so that it can easily style using class और ID attribute, marking a section of the document as being written in different language. तो यहाँ पर लिखा हुआ है बेसिकली कि ये बस एक प्योर कंटेनर है जिसके अंदर कुछ भी स्टाइलिंग होती नहीं है। हम यहाँ पर स्टाइलिंग दे रहे होते हैं using ID and using classes. तो जरा इसको कोड में देखते हैं कि ये दिखता कैसा है। तो यहाँ पर हम आ गए अपने कोड में, यहाँ पर हमारे पास index dot H T M L है and then style dot C S S है। ये सारा का सारा कोड आपको अवेलेबल है यार गिटहब के ऊपर, तो आप जाके डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक से एक्सेस कर सकते हो। इसको मैं यहाँ पर कर देता हूँ शॉर्ट, एंड then हमारे यहाँ पर style dot C S S है जिसको मैंने यहाँ पर लिंक किया हुआ है इस तरीके से। यहाँ पर हम बनाते हैं एक div tag, div and then hit tab, और हमें दिख रहा है यहाँ पर कुछ भी नहीं दिख रहा, और इसके अंदर जरा कुछ इन्फॉर्मेशन लिखते हैं। तो let's say मैं यहाँ पर लिखता हूँ बॉक्स, ठीक है। तो मैंने ये बॉक्स लिखा और ये हमें दिख रहा है, और ये बॉक्स हमारा डिव के अंदर आ रहा है। अब जरा देखते हैं डिव दिखता कैसा है। बेसिकली इसको हमें इंस्पेक्ट करना है, तो उसके लिए हम ओपन करेंगे इंस्पेक्ट टूल। तो मैं यहाँ पर ओपन करूँगा इंस्पेक्ट टूल, और उसके हेल्प से समझेंगे कि Box Model किस तरीके से काम करता है। तो मैं अपनी बॉडी के अंदर जाऊँगा एंड then div के ऊपर क्लिक करूँगा। तो हमने अपना डिव सेलेक्ट कर लिया है। उसके बाद आप अपने कंप्यूटर पर क्लिक करेंगे यहाँ पर, और हम यहाँ पर काफ़ी सारी चीज़ें देख सकते हैं। ये हमारा कंटेंट वाला पार्ट है, इसके ऊपर padding वाला पार्ट है, then border and then margin, ठीक है। इस तरीके से चीज़ें काम करती है। तो कंटेंट जो है वो है सिर्फ बॉक्स, बॉक्स के अराउंड कुछ भी padding नहीं है, कुछ भी बॉर्डर नहीं है और कुछ भी margin नहीं है। तो ऐसा करते हैं बॉक्स के अराउंड चीज़ें लेके आते हैं। तो उसके लिए मुझे क्या करना होगा, एक काम करते हैं, इसको नीचे कर देते हैं इस तरीके से और इसको गायब कर देते हैं। तो अब हम ठीक से देख पा रहे हैं सारी सारी चीज़ें, राइट। तो अब ये थोड़ा हमें ठीक से यहाँ पर दिखाई दे रहा है। एक काम करते हैं, ये padding बॉर्डर margin समझने के लिए इस डिव को यहाँ पर हम एक क्लास दे देते हैं, और उसके बाद ये सारी सारी प्रॉपर्टीज़ हम सेट कर रहे होंगे इस क्लास के थ्रू। मैं इसको क्लास देता हूँ बॉक्स, और यहाँ पर इसे डॉट बॉक्स करके हम इसे एक्सेस करेंगे, डॉट बॉक्स। सबसे पहले बॉर्डर दे देते हैं। तो बॉर्डर प्रॉपर्टी हमने देखी थी। सबसे पहले हमें बताना होता है कि बॉर्डर का साइज़ क्या रहने वाला है। तो बॉर्डर का साइज़ मैं देता हूँ ट्वेंटी पिक्सल, तो एक काफ़ी मोटी बॉर्डर आ जाएगी। एंड then, uh, क्या स्टाइल है, तो मैं solid and then colour let's say red, इस तरीके से। तो हम देखेंगे कि यहाँ पर एक बॉक्स के अराउंड बॉर्डर बन गया है दस पिक्सल का। और अगर हम अपने डिव के अंदर यहाँ देखेंगे तो हम यहाँ पर देख पा रहे हैं कि हमारे पास एक बॉर्डर आ जानी चाहिए। तो उसके लिए मुझे अपने डिव टैग को सिलेक्ट करना है एंड then यहाँ पर मैं देख पा रहा हूँ कि ये मेरा कंटेंट है, उसके बाद ये padding है और ये बॉर्डर हमारे अराउंड यहाँ पर ट्वेंटी ट्वेंटी पिक्सल की बॉर्डर आ गई है, राइट, इस तरीके से। तो ये होती है हमारी बॉर्डर। और एक काम करते हैं बॉर्डर के साथ यहाँ पर, क्योंकि बॉक्स हमारा एकदम बॉर्डर से चिपक रखा है तो बॉक्स को बॉर्डर से दूर करना है। बेसिकली हम चाहते हैं कंटेंट को बॉर्डर से दूर करना। अभी फिलहाल कंटेंट और बॉर्डर के बीच में कोई भी padding नहीं है, देख रहे हो यहाँ पे। हम चाहते हैं अपने कंटेंट को बॉर्डर से दूर करना, तो उसके लिए बीच में padding लेकर आनी पड़ेगी। तो मैं यहाँ पर padding लिखता हूँ और उसके बाद अगर आपको चारों साइड padding देनी है तो बस आपको लिखना है यहाँ पे लेट्स से फोर्टी पिक्सल। तो जैसे मैंने 40 पिक्सल लिखा तो आप देख रहे हो चारों साइड 40 40 40 40 आ गया है इस तरीके से। लेकिन अगर आप चाहते हो कि नहीं, मुझे चारों साइड सेम padding डिफाइन नहीं करनी, मुझे चारों साइड अलग अलग padding डिफाइन करनी है कस्टमाइज तरीके से, तो यहाँ पर आप चार वैल्यूज डिफाइन कर सकते हो चारों साइड के लिए और ये आपकी सर्कुलर तरीके से काम करेंगे क्लॉकवाइज। तो पहले top, then right, then bottom and then left, ठीक है। तो मैं चार वैल्यू डिफाइन करूँगा, let's say forty pixel, thirty pixel, twenty pixel and then let's say ten pixel, इस तरीके से। तो आप देखोगे कि टॉप में 40, राइट में 30, बॉटम में 20 एंड देन लेफ्ट में 10 पिक्सल, इस तरीके से चीज़ें काम करती हैं। अगर आप सिर्फ दो चीज़ें डिफाइन करोगे यहाँ पे तो क्या होगा कि आप पहली वाली चीज़ आपकी टॉप और बॉटम के लिए डिफाइन की जाएगी और दूसरी वाली चीज़ आपके लेफ्ट और राइट के लिए डिफाइन की जाएगी। तो टॉप और बॉटम में आपकी 40 पिक्सल है और लेफ्ट और राइट आपकी 30 पिक्सल है। इस तरीके से चीज़ें काम कर रही हैं। अगर यहाँ पे आप तीन चीज़ें डिफाइन करोगे तो इसका मतलब होगा टॉप देन लेफ्ट और राइट के लिए thirty thirty pixel and then bottom के लिए, तो बॉटम के लिए लेट्स से 10 पिक्सल मैं कर देता हूँ यहाँ पे। तो आप देखोगे कि टॉप के लिए 40 पिक्सल, बॉटम के लिए 10 पिक्सल एंड देन लेफ्ट और राइट के लिए 30 पिक्सल। तो यहाँ पर आप एक चीज़ डिफाइन करो, दो डिफाइन करो, तीन डिफाइन करो, चार डिफाइन करो, चारों का अपना अपना मतलब होता है, वो हम समझ गए हैं। सेम चीज़ काम करती है आपकी margin के लिए, लेकिन padding का काम होता है आपके कंटेंट को बॉर्डर से अलग करना और margin का काम होता है एक एलिमेंट को दूसरे एलिमेंट से सेपरेट करने के। तो अगर हम यहाँ पर इस एलिमेंट के अंदर एक margin डिफाइन कर दें तो हम यहाँ पर लिखेंगे margin एंड then margin के अंदर सपोज करो मैं चारों साइड से margin दे देता हूँ फोर्टी पिक्सल का, तो आप देखोगे कि ये बॉक्स अपने बॉडी से भी दूर हो गया। तो इस बॉक्स का पेरेंट क्या है? बॉक्स हमारा डिव है और डिव का पेरेंट बॉडी है, तो हमारा डिव इस बॉक्स से भी अलग हो गया। हम यहाँ पर देख सकते हैं कि हमारा ये कंटेंट है, कंटेंट के अराउंड ये padding है हमारी और padding के बाद हमारा ये बॉर्डर है एंड देन बॉर्डर के अराउंड ये margin है और इस margin ने ही इसको अपने बॉडी से दूर किया हुआ है। लेकिन जब मैंने margin नहीं लिखा हुआ था, आपको मैं यहाँ पर margin हटा के दिखाता हूँ, मैंने जब margin नहीं भी लिखा हुआ तब भी हम देखते हैं कि यहाँ पर कुछ कुछ स्पेस खाली है। तो ये बेसिकली इसलिए क्योंकि हमारी बॉडी के अंदर बाय डिफॉल्ट कुछ margin होता है, ये हमारी यूजर एजेंट नहीं दिया हुआ था, बेसिकली हमारे क्रोम ब्राउजर नहीं दिया हुआ है। अगर मैं बॉडी को यहाँ पर सेलेक्ट करूँ तो मैं आपको यहाँ पर दिखा सकता हूँ कि बॉडी के पास एक margin वैल्यू ऑलरेडी मिल रखी है 8 पिक्सल की, ये यूजर एजेंट स्टाइल शीट ने दी हुई है इसको। तो इस चीज़ को हम यहाँ पर जीरो कर सकते हैं। जीरो करने के लिए आप चाहो तो यहाँ पर बॉडी में लिख दो margin ज़ीरो, इस तरीके से कि बॉडी और margin ज़ीरो।
तो इस तरीके से आप ओवरराइड करो उस प्रॉपर्टी को। लेकिन आप एक और चीज़ कर सकते हो कि हर एलिमेंट को एक्चुअली कुछ कुछ margin मिला होता है, हर एलिमेंट को, चाहे पी टैग हो चाहे एच वन हो, हर किसी को कुछ कुछ margin वैल्यू मिली होती है। और हम चाहते हैं ज़्यादा से ज़्यादा कंट्रोल अपने हाथ में रखना, सो that हम सारी सारी चीज़ कैलकुलेट करें अपने हिसाब से। तो उसके लिए आप एक यूनिवर्सल सेलेक्टर की हेल्प से भी हर एलिमेंट के अंदर margin को जीरो कर सकते हो। तो हर एलिमेंट के अंदर अगर हम margin को जीरो कर देंगे इस तरीके से, तो अब हम मेक श्योर कर सकते हैं कि जितनी भी स्पेसिंग आ रही है वो हम हैंडल कर रहे हैं खुद से, ठीक है। तो अब भी हमारा जो बॉक्स है वो पूरा का पूरा बॉडी से चिपक गया है, क्योंकि इस margin जीरो की प्रॉपर्टी हमारे हर एक एलिमेंट पर जा चुकी है। अब नीचे हम यहाँ पर इन प्रॉपर्टीज़ को मॉडिफाई कर सकते हैं फर्दर, जैसे कि मैं चाहता हूँ कि नहीं, margin जो है वो हर साइड से 40 पिक्सल चाहिए मुझे। तो अब हम यहाँ पर अलग से यहाँ पर ओवरराइड कर सकते हैं और अब इसका कंट्रोल मेरे हाथ में है, ठीक है। अब यहाँ पर 8 पिक्सल एक्स्ट्रा है या नहीं है उस सब का मुझे पहले से पता है। तो अब हो क्या रहा है, सारे के सारे एलिमेंट के अंदर margin जीरो है। आप मोस्ट ऑफ द टाइम देखोगे अपनी वेबसाइट बनाते टाइम भी आप कर रहे होगे ऐसा कि margin को आप जीरो कर दोगे, इवन padding को भी आप जीरो कर दोगे, ठीक है, सो that सारा का सारा कंट्रोल आपके पास रहे और आप खुद से फिर डिफाइन करोगे सारे सारे padding, सारे सारे margin. तो यहाँ पर इस तरीके से हमारी padding काम कर रही है, margin काम कर रहे हैं। मैं एक काम करता हूँ, इस padding को यहाँ पर डिफाइन कर देता हूँ थर्टी पिक्सल और इस टेन पिक्सल को यहाँ से हटा देता हूँ। और ये हमारा होता है Box Model. हमारी HTML के अंदर यही होता है हमारा Box Model. और अगर हम अपने बॉक्स को यहाँ पर सेलेक्ट करें, इस डिव को सेलेक्ट करते हैं एंड then कंप्यूटेड में जाते हैं, तो ये जो चीज़ हमें यहाँ पर देखने को मिल रही है, this is our box model. अभी हम फिलहाल यहाँ पर विड्थ और हाइट भी डिफाइन कर देते हैं अपने बॉक्स की। तो मैं यहाँ पे आऊँगा अपनी width, let's say two hundred pixel and then height two hundred pixel. तो अब हमारी सारी सारी प्रॉपर्टी यहाँ पर सेट हो चुकी है। हमारा कंटेंट जो है, ये ब्लू बॉक्स जो है ये हमारा कंटेंट है, ये ग्रीन बॉक्स हमारी padding है, ये हमारा लाइट ऑरेंज बॉक्स बॉर्डर है और डार्क ऑरेंज बॉक्स हमारा margin है। इसके ऊपर हम हवर करेंगे तो हमें वो चीज़ें और दिखाई देंगी। देखो यहाँ पर ये ब्लू वाला चीज़ हाईलाइट हो गया, देन यहाँ पर ग्रीन वाली चीज़ हाईलाइट हो गई, दिस इज़ आर padding. इसके बाद हमारा बॉर्डर हाईलाइट हो गया एंड देन इसके बाद हमारा यहाँ पर margin हाईलाइट हो गया। यहाँ पर हमें padding समझ में आ चुका है, margin भी हमें समझ में आ चुका है। margin बेसिकली दो एलिमेंट्स को सेपरेट करने के काम में आता है। अगर आप यहाँ पर सेम बॉक्स को रिपीट कर दोगे एक और बार तो आप देखोगे कि दोनों बॉक्सेस के बीच में एक सेपरेशन आ जाएगा और वो सेपरेशन आ रहा है आपके margin की वजह से। अगर आप margin डिफाइन नहीं करते यहाँ पे तो वो सेपरेशन आता नहीं। अगर मैं ऐसे margin को हटा दूंगा तो आप देखोगे दोनों के दोनों बॉक्स चिपक जाने वाले हैं और ये अपने बॉडी से भी चिपक गए हैं। तो margin का यूज़ होता है दो सेपरेट एलिमेंट्स को सेपरेट करने के काम में, और padding का काम होता है कंटेंट को अपने बॉर्डर सेपरेट करने के काम में, ठीक है। तो ये तो ये वाला पार्ट हो गया। इसके बाद मैं आपको एक बहुत अच्छी प्रॉपर्टी बताने वाला हूँ, विच इज़ box-sizing. अभी हम देख रहे हैं कि हमारा जो बॉक्स है वो काफ़ी बड़ा हो गया है। हमने डिफाइन किया है इसकी विड्थ 200 और हाइट 200, लेकिन क्या ये सच्ची में 200 बाय 200 का है? जरा देखते हैं। ये 200 बाय 200 का नहीं है, 200 बाय 200 का तो सिर्फ कंटेंट है। इसके बाद padding भी है 30 की, इसके बाद बॉर्डर भी है 20 का, और इसके बाद margin. आपका जो कंटेंट है उसके अंदर बॉर्डर और padding ये दोनों आ रही है, margin नहीं आ रहा लेकिन बॉर्डर और padding ये दोनों चीज़ें आ रही हैं। तो आपका जो एक्चुअल बॉक्स हो गया यहाँ पर, जो ये रेड कलर का है, वो हो गया आपका 20 प्लस 30 विच इज़ 50।
Plus two hundred which is two fifty, then again thirty and then twenty. तो बेसिकली आपका ये जो बॉक्स है वो three hundred by three hundred pixel का हो गया, ठीक है। यहाँ पर हम हवर भी करके देख सकते हैं। तो जैसे ही मैं अपने डिव बॉक्स पे यहाँ पे हवर करूँगा तो आप देख सकते हो यहाँ पे ऊपर लिखा रहा है div dot box three hundred by three hundred. Similarly यहाँ पे div dot box three hundred by three hundred. तो हम चाहते हैं कि नहीं भाई, हमने जो विड्थ और हाइट डिफाइन की है वो उतना ही रहे, तो उसके लिए हमारे पास एक प्रॉपर्टी होती है box-sizing. और box-sizing क्या कहता है कि आपके पास डिफरेंट डिफरेंट टाइप के बॉक्सेज हैं। ये ब्लू वाला जो पार्ट है ये आपका content-box है, और ये बॉर्डर वाला जो पार्ट है which is yellow वाला पार्ट, ये आपका border-box है। तो आप डिफाइन कर सकते हो कि मेरे जितने भी कंटेंट है मेरी HTML के अंदर, उनकी box-sizing जो है वो border-box के हिसाब से करो। तो जैसे मैं इसको करूँगा border-box, तो आपके बॉक्सेस सारे सारे छोटे जाने वाले हैं। और देख सकते हैं यहाँ पे हम हवर जब हम करेंगे तो हम देखते हैं बॉक्स सारे सारे two hundred by two hundred के हैं। अब हमारा जो कंटेंट है वो हंड्रेड बाई हंड्रेड का हो गया अपने आप ही, लेकिन आपकी twenty plus thirty which is fifty and then hundred and then thirty plus twenty, तो आपका प्रॉपर two hundred by two hundred का आपका बॉक्स हो गया है। तो यहाँ पर आपको box-sizing का कंसेप्ट समझ में आ रहा होगा कि अगर आप लोगों ने box-sizing डिफाइन नहीं किया होता तो सारे के सारे कंटेंट अलग अलग तरीके से बिहेव करते। भले ही मैंने बोल रखा है कि विड्थ और हाइट 200 पिक्सल है, लेकिन अगर मैंने किसी किसी की padding छोटी ज़्यादा कर दी, सपोज करो मैं इसके अंदर आया और इसके अंदर मैंने इनलाइन CSS यहाँ पर लिख दी कि स्टाइल इक्वल्स टू, और यहाँ पे मैंने डिफाइन कर दी लेट्स से padding फिफ्टी पिक्सल की, तो मैंने नीचे वाले बॉक्स को ज़्यादा padding दे दिया, तो आप देख लो नीचे वाला बॉक्स काफ़ी बड़ा हो गया है, ऊपर वाला बॉक्स छोटा है लेकिन नीचे वाला बॉक्स काफ़ी बड़ा हो गया है। ऐसा नहीं होना चाहिए था, साइज तो दोनों का two hundred by two hundred है। तो ये चीज़ अगर आपको ठीक करनी है तो आपको क्या करना है, यहाँ पे आना है, बस लिखना है box-sizing border-box. तो अब आप देखोगे कि सारे के सारे बॉक्सेस अपने आप ही 200 बाई 200 के हो गए हैं, ठीक है। तो पहले आपका था ये content-box, और content-box कहता है कि जो भी कंटेंट है उसके हिसाब से चीज़ें डिफाइन करो, लेकिन हम कह रहे हैं नहीं, जो बॉर्डर है उसके हिसाब से आप साइज़ को डिफाइन करो। तो आप नीचे वाले बॉक्स में यहाँ पर देख सकते हो आके कि अगर मैं नीचे वाले बॉक्स को यहाँ पर सेलेक्ट कर लेता हूँ एंड then नीचे वाले बॉक्स में देखेंगे तो हमारा कंटेंट 60 का है एंड then 50 then 20, तो ये ओवरऑल अभी भी 200 का ही है। 200 plus 50 which is 70 and then 70 plus 60 which is 130, 130 plus 50 which is 180 and then 20 which is 200। और अगर हम ऊपर वाले बॉक्स को सेलेक्ट करेंगे यहाँ पे तो ऊपर वाले बॉक्स के अंदर कंटेंट हमारा बड़ा हो गया है, ठीक है। तो क्योंकि नीचे वाले के अंदर आपका padding ज़्यादा था तो उसके हिसाब से कंटेंट छोटा हो गया है, लेकिन स्टिल जो ओवरऑल साइज़ है, क्योंकि हमने border-box डिफाइन किया हुआ है, इसलिए बॉर्डर के हिसाब से पूरा का पूरा जो ओवरऑल साइज़ है वो स्टिल 200 बाई 200 है। इसका मतलब ये नहीं कि अगर आप जितना मर्जी यहाँ पर padding डिफाइन कर सकते हो, ऐसा नहीं है कि अगर मैंने यहाँ पर सपोज करो 100 पिक्सल की padding डिफाइन कर दी तो अभी भी बॉक्स उसी साइज़ करेगा, नहीं, आपने padding 100 पिक्सल की डिफाइन कर दी यहाँ पर, राइट। तो आपका जो नीचे वाला बॉक्स है वो 100 पिक्सल की padding ले रहा है, तो कंटेंट आपका एक्चुअली जीरो हो गया। तो zero basically 100 plus twenty which is 120 and the नीचे भी 120, तो बेसिकली टोटल हो गया 240। तो नीचे वाला जो बॉक्स आपका वो 240 बाई 240 का हो गया। देख रहे हो यहाँ पे कंटेंट को जीरो मिल रहा है, और कंटेंट आपका ओवरफ्लो भी हो सकता है। अगर यहाँ पे मैं लिख दूँ बहुत सारा ऊपर वाले में lorem let's say 20 and then मैं एंटर हिट करूँ तो आप देखोगे यहाँ पे कंटेंट आपका ओवरफ्लो भी होगा। तो हाँ, कंटेंट तो आपका ओवरफ्लो हो गई, इन सबको ठीक करना है तो उसके लिए और भी डिफरेंट डिफरेंट CSS प्रॉपर्टी होती है, उनको हम बाद में देख रहे होंगे। तो अब मैं इसको यहाँ से हटा देता हूँ और इसके साथ ही हम अगली वीडियो में बात कर रहे होंगे किस तरीके से आपके फॉन्ट काम करते हैं, दूसरे फॉन्ट को आप इंपोर्ट कैसे करा सकते हो, फॉन्ट के अंदर क्या क्या स्टाइलिंग की प्रॉपर्टी होती है, वो सारी सारी बात कर रहे होंगे हम नेक्स्ट वीडियो के अंदर।